इस वीडियो में इस वीडियो में दो मज़ेदार केमिकल रियक्शन करने वाला हूँ तो किरपिया इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखना और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक जरूर कर देना और वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि इस एक्सपेरिमेंट के लिए मैं यहां पर इसमें इस टेस्ट टू में आयोडिन सोलूशन डाल देता हूँ और अब मैं इसमें हाइड्रोजन पर अक्साइड डालूंगा फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसमें बुलबुले निकलते दिखाई दे रहें कि जो की बहुत छोटे छोटे हैं और उसके उपर जो आपको लेयर दिखाई दे रही है ये लेयर एक्चुल में इसमें से निकलने वाला ज्ञाग है याइसमें थोड़ा सथ है फैनॉल एड करके देखेंगे क्या होता है कि इसमें कुछ रखs生 होगा की तब इसमन्य थोड़ा सथ है पेनॉल को प्दैलिन इंडिकेटर सी धंती है 1405 डालकर देखते हैं कि क्या कोई रयक्शन होता है कि नहीं कोई चेंजिंग इसमें दिखता है कि नहीं आप यहां पर देख रहे हैं इसका कलर औरेंज कलर का हो चुका है इसका का लोक है एकडम कालडरिंग के जैसा दिखाई दे रहा है इसमें बूल्बोले निकलते दिखाई दे रहे हैं इसमें आइडम सके कारण होता है बुल्बोले दिखाई दे रहे हैं इस तरह का लोग और इस पानी में सोडिया जिसे कोल्डरिंग में एयर प्रेसर के कानड उसमें बुलबुले दिखाई देते हैं कुछ ऐसा इरिक्षन इसमें भी हो रहा है फ्रेंड्स कितना सुन्दर सा कि इतना अच्छा लुक दिखाई दे रहा है कोल्डरिंग के जैसा ऐस सब्सक्राइब को इसको नहीं पी सकते हैं लेट्स अमेजिए अब आप देख सकते हैं यह वाटरिंग कलर का फैनो थैली इसको डालने पर इसका कलर पर एकदम से रेड हो गया है आप यहां पर देख सकते हैं लेकिन मुझे इस कलर को हटाना है मुझे नॉर्मल करना है मुझे पहले की तरह करना है तो मुझे क्या करना होगा तो मुझे इसके लिए हमें यहां पर इसमें इसके कलर को वापस लाने के लिए हमें इसमें हाइड्रो क्लॉरिक एसीड अलना होगा तो हम इसमें हाइड्रो क्लॉरिक अशिड मिक्स कर देते हैं थोड़ी देर बाद आप देखेंगे इसका कलर हट जाएगा आप देख सकते हैं इसका कलर बिल्कुल हट चुका है इसके अंदर जो हमने डाला था सोडियम सलफेट और कैल्सियम हाइड्रोकसाइड वह यहां पर लेयर के रूप में जमा हो गया है और इसका जो कलर था वह बिल्कुल यहां पर समाप्त हो चुका है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो उपर आई बटन में आप उस वीडियो को देख लीजिए मिलते हैं नेक्ट झाह।